सावरकर की कहानी अब अपने पांचवें एपिसोड में जा रही है। चौथे एपिसोड में मैंने कुछ बातें की थी और उसमें से एक बात कहा था कि सावरकर चूंकि फ्रांस की धरती पर पकड़े गए थे, इसलिए बचने का एक और रास्ता निकालने इंटरनेशनल कोर्ट में पहुंचे थे। बहुत सारे लोगों को यह लगा कि इंटरनेशनल कोर्ट तो 1946 में बना था, तो फिर सावरकर कहां पहुंच गए थे? भाई उसके पहले भी दुनिया थी, यूएन के बनने से पहले भी दुनिया थी। इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ आर्बिट्रेशन था और इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ आर्बिट्रेशन की सारी कार्रवाइयां जो हैं वो American journal of international law में संकलित हैं। उसका वॉल्यूम 5 देखिए, 1911 का जो उसका वॉल्यूम है जिसमें 1911 के सारे केसेस दिए हुए हैं, उसमें जाके 520 से 520 से लेके 523 पेज तक देखिएगा। सावरकर का केस जिसमें government of England, government of Britain और गवर्नमेंट ऑफ फ्रांस दोनों के बीच में बहस है, वो आप वहां पर देख सकते हैं। तो एक बात मैं आपको बता दूं कि मैं जो कुछ बता रहा हूं सारी चीजें इस तरह से बता रहा हूं जिसके स्रोत हैं जो बाकायदा रिकॉर्डेड हैं। हां, वीडियो में कई बार वो बातें क्लियर नहीं हो पाएंगी क्योंकि ज्ञान सुनने से ज्यादा पढ़ने से मिलता है। तो अगर डिटेल में जानकारी चाहते हैं, सोर्स के साथ चाहते हैं जानकारी, तो मैंने बाकायदा एक किताब लिखी है सावरकर काला पानी और उसके बाद, आप उसको पढ़िए, लाइब्रेरीज में मिल जाएगी, अमेजन पे आसानी से उपलब्ध है, आप खरीद भी सकते हैं, कैसे भी पढ़ सकते हैं। कैसे पढ़ना है यह आपका काम है, वो मेरा काम नहीं है। मैंने लिख दिया, मेरा काम खत्म। आप वहां से सारे स्रोत, सारी जानकारियां पा सकते हैं। तो जो कुछ मैं कह रहा हूं निश्चिंत रहिए, ये सारा कुछ अपने दर्शकों को, पाठकों को, सावरकर पर लिखी हुई ढेरों किताबों को, इन सबको हाजिर नाजिर जानकर कह रहा हूं और उनको हाजिर नाजिर जानकर कहता हूं मैं कि जो कहूंगा सच कहूंगा, सच के अलावा कुछ नहीं कहूंगा। अगर सच के अलावा कुछ और कहूंगा तो आप सुनेंगे नहीं। नमस्कार, episode5 में, स्टोरी ऑफ सावरकर के episode5 में आप सबका स्वागत है। सबसे पहले शुक्रिया उन लोगों का जो पहले के एपिसोड देख रहे हैं, सवाल उठा रहे हैं, जवाब दे रहे हैं, वहां पर भी बहसें कर रहे हैं। ऐसे ही ज्ञान बढ़ता है बात करते हुए, सवाल उठाते हुए। कमेंट्स करते रहिए, सवाल उठाते रहिए, वीडियो दोस्तों के बीच में शेयर करते रहिए ताकि बात दूर तक जाए, ढेर सारे सवाल आए, उन सवालों को मेरे पास ले आइए, मैं कोशिश करूंगा एक एक करके सारे सवालों का जवाब देना। तो पिछले एपिसोड में हम लोगों ने देखा था कि सावरकर फ्रांस से लौटकर ब्रिटेन आए।
बहुत सारी कहानियां हैं, सावरकर की खुद की कहानी सुनेंगे तो वो कहते हैं कि मुझसे बर्दाश्त नहीं हो रहा था वगैरह वगैरह। लेकिन एक कहानी मैंने आपको बताई थी, मालगांवकर ने सुनाई है कि उनकी एक ब्रिटिश महिला के साथ उनके संबंध थे और उसके ही पत्र लिखने पर वो आए थे और वो जो ब्रिटिश महिला थी वो डबल एजेंट की तरह काम कर रही थी। तो लौट के आए, लौट के जब आए तो तुरंत गिरफ्तार हो गए। गिरफ्तार होने के बाद उनको वहां पर मुकदमा चला और फिर इंडिया भेज दिया गया। और जब उनको ब्रिटेन से इंडिया भेजा जा रहा था तो मैंने आपको बताया कि फ्रांस के पास वो जहाज से कूदे, पांच सात मिनट तक कोशिश करके वो तट तक पहुंचे, लेकिन फिर से गिरफ्तार हो गए और उनको इंडिया लाया गया। इस एपिसोड में इसके आगे की कहानी, लेकिन आगे की कहानी सुनाने से पहले एक कहानी सुनाना बहुत जरूरी है। अक्सर आप लोगों ने पढ़ा होगा, एक कहानी सुनाई जाती है, इंटरनेट पे चलती रहती है, कई लोगों ने अपने लेखों में इस्तेमाल की है। संपत, जो जिनकी किताब अभी सावरकर पर आई थी, वो इस कहानी को बड़ा जोर शोर से सुनाते हैं कि गांधी एक बार वहां आए, क्या कहते हैं, इंग्लैंड आए। इंग्लैंड आए तो कहां गए? इंडिया हाउस में गए। इंडिया हाउस में सावरकर से मिलने सिर्फ गए और मिलने गए तो सावरकर जो है झींगा खा रहे थे। सावरकर ने कहा कि आप भी झींगा खाइए, गांधी ने मना कर दिया। उसके बाद सावरकर ने कहा कि अगर आप नॉनवेज नहीं खाएंगे तो अंग्रेजों से संघर्ष कैसे करेंगे, वगैरह वगैरह। सब मिला जुला के वो कहानी ऐसे बताती है जैसे सावरकर कोई बहुत महान हीरो थे, गांधी बेचारे छोटे से बच्चे थे जो उनके सामने गए और उनको डांट पड़ गई। ये कहानी जब मैंने पढ़ी, चूंकि गांधी पर मैं शोध करता हूं, ये जब कहानी मैंने पढ़ी तो मैंने गांधी का समग्र तलाशना शुरू किया, क्योंकि गांधी का समग्र जो है, जिसको हम लोग कहते हैं C W M G, collected works of Mahatma Gandhi, उसमें उनकी एक एक दिन की एक एक कार्रवाई लिखी हुई। किसी को पत्र लिखा तो वो भी है, कोई मिलने आया तो वो भी है, कोई मिलने आया तो उससे क्या बात हुई, वो सारा कुछ है। और एक दो खंड नहीं है, अंठानवे खंड है, 98 उसके पार्ट्स हैं, सब ऑनलाइन अवेलेबल है, आप भी चेक कर सकते हैं। तो जब मैंने पढ़ना शुरू किया तो मुझे ऐसी कोई घटना नहीं मिली। जब कोई ऐसी घटना नहीं मिली तो मैंने कहा भाई संपत ने लिखा है तो कहीं ना कहीं से तो लिखा होगा। संपत बताते हैं कि 1906 में जब गांधी गए थे तभी उनकी मुलाकात हो गई थी। 1906 वो साल है जब सावरकर नए नए पहुंचे थे। तो मेरे लिए यह भी आश्चर्य की बात थी कि सावरकर नए नए पहुंचते ही इतने महत्वपूर्ण हो गए थे कि गांधी, जिन्होंने अफ्रीका में पूरे ब्रिटिश साम्राज्य को हिला के रखा हुआ था, जो अफ्रीका के एक बड़े नेता बन गए थे, वो सावरकर से मिलने जाएंगे स्पेशली, उनको पता कैसे चला सावरकर के बारे में, मेरे लिए यह भी आश्चर्यजनक था। तो मैंने देखा, मैंने सर्च करना शुरू किया कि संपत ने कैसे ये सारा कुछ किया है। जब मैंने देखा तो पाया कि सावरकर की गांधी से ये जो तथाकथित पहली मुलाकात है, इस मुलाकात को सिद्ध करने के लिए संपत ने हरिंद्र श्रीवास्तव नामक एक लेखक की किताब ली है, उसको रिफर किया है।
और उस किताब में भी कोई सोर्स नहीं दिया है। उसमें कहा गया है कि झांसी के क्रांतिकारी पंडित परमानंद जी ने यह किस्सा सुनाया था। और फिर जब मैंने रिसर्च करना शुरू किया तो मुझे मालूम चला कि यह इतिहास के साथ खुले धोखे का भयावह उदाहरण है, जिसे संपत स्रोत की तरह इस्तेमाल करते हैं। दुर्भाग्य से पंजाब वाले भाई परमानंद को तो सब जानते हैं, लेकिन झांसी वाले पंडित परमानंद के बारे में बहुत कम लोगों को पता है। मैं थोड़ा सा उनके बारे में भी बताना चाहूंगा आपको। इनका जो जन्म हुआ था वो बुंदेलखंड में राठ नाम के स्थान पे हुआ था। उनके दादा थे मनराखन खरे, जो अठारह के पहले स्वाधीनता संग्राम के दौरान चरखारी रियासत का खजाना लूटने के षड्यंत्र में पकड़े गए थे और जेल में कठोर यातना भोगते हुए उनकी मृत्यु हो गई। राठ के सिकरौधा गांव में 6 जून अठारह में गया प्रसाद खरे के घर में परमानंद जी का जन्म हुआ था। आरंभिक शिक्षा ली गांव की पाठशाला से और फिर आगे की शिक्षा के लिए इलाहाबाद चले गए और वहां पर कायस्थ पाठशाला में उन्होंने एडमिशन लिया और आजादी की लड़ाई से जुड़ गए। अब यहां पर रुककर दो मिनट सोचिए। 1892 में गया प्रसाद खरे के घर पे उनका जन्म हुआ था परमानंद जी का। अब 1892 में अगर उनका जन्म हुआ था तो 1906 में उनकी उम्र कितनी हुई जोड़िए, कुल मिलाकर 14 साल। 14 साल की उम्र में शिक्षा ले रहे थे वो इलाहाबाद में, और जब वो इलाहाबाद में शिक्षा ले रहे थे तो वो किसी को यह कहानी कैसे सुना सकते थे कि सावरकर से गांधी की मुलाकात हुई थी। ये कहानी तो वही सुना सकता था जो उस जमाने में इंडिया हाउस में होता। यानी इस कहानी, अगर ये कहानी सही है तो 1906 में परमानंद जी को इंडिया हाउस में होना चाहिए था, लेकिन वो 1906 में अभी इलाहाबाद थे। इसका और, और डिटेल जब मैंने ढूंढा तो मैंने पाया कि 1907 में, मतलब उसके एक साल बाद जब रिहाई के बाद लाला लाजपत राय इलाहाबाद आए तो परमानंद उनका स्वागत करने वालों में शामिल थे। बनारस में उनका संपर्क क्रांतिकारियों से हुआ और 16 साल की उम्र में 1908 में वो झांसी आए और झांसी आने के बाद गदर आंदोलन में शामिल होने के लिए वो अमेरिका निकले थे। फिर अमेरिका से जापान होते हुए लौट कर आए थे और उसके बाद 16 अक्टूबर 1914, 16 अक्टूबर 1914 को कलकत्ता पहुंचे। यहां पर लाहौर षड्यंत्र कांड में करतार सिंह सराभा, भाई महावीर और अन्य लोगों के साथ गिरफ्तार हुए। पहले उन्हें फांसी की सजा हुई और फिर उन्हें बदलकर काला पानी भेज दिया गया। यानी कि हरिंद्र श्रीवास्तव जिस परमानंद जी के, झांसी वाले क्रांतिकारी परमानंद जी के हवाले से ये बातें कर रहे हैं, वो परमानंद जी कभी भी इंग्लैंड और इंडिया हाउस गए ही नहीं। 1908 में वो झांसी में थे।
1909 या 10 में गदर आंदोलन में शामिल होने के लिए अमेरिका निकले और 1914 1914 में कलकत्ता आए। इस बीच में कभी भी वो गए ही नहीं उस जगह पे जिसको हम इंडिया हाउस के नाम से जानते हैं। सावरकर से उनकी मुलाकात सीधे तब हुई जब उनको भी काला पानी की सजा हुई। यानी कि ये पूरी तरह से फर्जी कहानी है जो पहले हरिंद्र श्रीवास्तव सुनाते हैं और जिसको रिसर्च किए बिना, जिस पर कोई बात किए बिना या जानते बूझते हुए भी जिस कहानी को कॉपी पेस्ट करते हैं, संपत, विक्रम संपत जिनको सावरकर का इतिहासकार माना जाता है, और ये सारा खेल किया जाता है गांधी को बदनाम करने। जबकि गांधी ने 20 जुलाई 1937 को, 20 जुलाई 1937 को शंकर राव देव को एक पत्र लिखा है और उसमें कहा है कि सावरकर से मेरी इकलौती मुलाकात 1909 में हुई थी। और 1909 वाली मुलाकात जो है उसके बारे में बहुत डिटेल में इंफॉर्मेशन अवेलेबल है। हुआ यह था कि 1909 में गांधी इंग्लैंड गए हुए थे। इंडिया हाउस के लोगों को पता चला कि गांधी इंग्लैंड में हैं। दशहरे का एक आयोजन था, तो दशहरे के आयोजन की अध्यक्षता के लिए महात्मा गांधी को वहां बुलाया गया और उस कार्यक्रम में सावरकर भी थे और वहां पर महात्मा गांधी ने उस कार्यक्रम की अध्यक्षता करते हुए भाषण दिया था। इसमें 1906 की एक फर्जी मुलाकात जो है वो विक्रम संपत जोड़ते हैं, जिसको कहानी की तरह बार-बार सुनाया जाता है। ये मैंने इसलिए भी बताया कि जो सावरकर के जीवनीकार हैं, चाहे वो धनंजय कीर हों, चाहे विक्रम संपत हो, एक आध और लोगों ने, उदय माहुरकर ने लिखा है, इन लोगों के यहाँ इतना ज्यादा बढ़ा चढ़ा के चीजें हैं और वो सिर्फ और सिर्फ सावरकर को महान बताने के लिए हैं। ये अपने सोर्सेज भी ठीक से चेक नहीं करते हैं। इसी मुद्दे पर ट्विटर पर जब मेरी बहस हुई थी तो विक्रम संपत पहले तो बहुत आग उगल रहे थे, लेकिन जब ये सब आ, कहानी मैंने सुनाई उसके बाद वो ऐसा गायब हुए कि आज तक फिर कभी बहस करने नहीं आए। हालांकि जब परमानंद जी, झांसी वाले क्रांतिकारी परमानंद जी की कहानी चल गई है, तो चाहता हूं मैं कि थोड़ी सी बात भले भटक जाए, उनके बारे में जान लिया जाए। जिस समय परमानंद जी, झांसी वाले परमानंद जी जेल में थे, उसी समय भाई परमानंद, जो पंजाब वाले आर्य समाजी भाई परमानंद थे, वो भी जेल में थे। भाई परमानंद ने अपनी जीवनी में एक बड़ा रोचक विवरण दिया है, सुन लीजिए, शब्दशः पढ़ देता हूं। परमानंद जी लिखते हैं, हम में एक मेरे ही नाम का युवा था, यानी परमानंद उनका भी नाम था, भाई परमानंद उनको कहते हैं, इनको इसीलिए परमानंद झांसी वाले कहते हैं। तो परमानंद झांसी वाले के बारे में बता रहे हैं कि हम में एक मेरे ही नाम का युवा था, वह यह सब बिना कोई ध्यान दिए सुन रहा था और नजरअंदाज करके अपने ही तरीके से खड़ा था। तुम तन कर खड़े हो। जमादार तुरंत उसके पास गया और उसे तन के खड़ा होने को कहा तो बारी ने कहा, बारी जेल का इंचार्ज था, उसके बारे में आगे भी हम बात करेंगे। तो बारी ने कहा, कोई बात नहीं, यह इसका पहला ही दिन है, ले जाओ इसे। और हमें अपने सेलों में छोड़, उनको उनके सेल में छोड़ दिया गया। अगले दिन परमानंद ने यह कहते हुए काम करने से इंकार कर दिया कि वह यह काम नहीं कर सकते। टंडील तुरंत उन्हें जेलर के दफ्तर में ले गया। जेलर ने काफी आड़ी तिरछी बातें की, लेकिन परमानंद ने भी उसका गुस्से में जवाब दिया। जब जेलर अपनी कुर्सी से उन्हें मारने के अंदाज में उठा, परमानंद ने उसे धक्का दिया, जिससे कि वह फिर अपनी कुर्सी पर गिर गया। कुर्सी पलट गई और वह नीचे गिर पड़ा। इस कभी न सुने गए व्यवहार से विस्मित टंडील और वार्डर ने परमानंद को तब तक पीटा जब तक उनके सर से खून नहीं निकलने लगा। तुरंत सुपरिटेंडेंट को फोन किया गया, क्योंकि बारी सुपरिटेंडेंट से बहुत डरता था। सुपरिटेंडेंट ने आदेश दिया कि परमानंद के घावों को धुला जाए ताकि दाग न दिखें और उन्हें उनके कमरे में बंद कर दिया जाए तथा बाहर जाने की इजाजत न दी जाए। सुपरिटेंडेंट मेजर मुरे भले और निष्पक्ष आदमी थे, अपने कर्तव्य के अनुपालन में कड़े और नियमित। बारी उनका तरीकों से असंतुष्ट था। दोनों साथ में परमानंद की सेल में गए। परमानंद गुस्से में थे और जब सुपरिटेंडेंट ने उन्हें जम के डपटा, जो जेल में एक सामान्य सी बात थी, तो उन्होंने भी गुस्से में उसका जवाब दिया। यहां तक कि टंडील और वार्डर भी, जो वैसे तो बारी से बहुत डरते थे और उसकी उपस्थिति में उसकी चमचागिरी करते रहते थे, उसकी इस हार पर खुश थे। वह सब इतना कठोर और भयावह था कि सब दिल ही दिल में खुश थे। चार या पांच दिन बाद सुपरिटेंडेंट ने परमानंद के अपराध की एक जांच की और जेल के सारे दरवाजे बंद करके तीस बेतों की सजा दी। उन्होंने बिना एक शब्द कहे बेते बर्दाश्त की, लेकिन जैसे ही यह खबर जेल में फैली, आम हड़ताल हो गई। तो परमानंद जी इस मिट्टी के बने हुए आदमी थे। न तो उन्होंने कोई याचिका लिखी, न जेलर और वार्डरों की बदतमीजियां बर्दाश्त की। यही नहीं, उन्होंने सावरकर की याचिकाएं लिखने के लिए, जो दया याचिकाएं माफीनामे लिखे थे, आलोचना भी की थी। भारतीय आजादी के आंदोलन में वो तीस साल जेल में रहे, जो शायद किसी क्रांतिकारी द्वारा जेल में बिताई गई अधिकतम अवधि है। उन्नीस सौ बाईस तक, नाइनटीन ट्वेंटी टू तक वह अंडमान में रहे, फिर नाइनटीन थर्टी सेवन तक भारत की दूसरी जेलों में। जेल में रहते हुए उन्होंने नमक कानून तोड़ा और रिहा होने के बाद लाहौर में जब उनके सम्मान में आयोजन रखा गया तो उसमें सम्मानित होने से इंकार करते हुए कहा कि वह खुद को हारा हुआ योद्धा मानते हैं, क्योंकि अब तक अंग्रेज इस देश से बाहर नहीं जा पाए। इस पर महात्मा गांधी ने कहा था कि वह मेरा सगा भाई है। देहरादून में उनकी रिहाई हुई। रिहाई के बाद एक सभा रखी गई। उस सभा में ऐसा भाषण दिया कि दिल्ली आते ही उन्हें फिर से गिरफ्तार कर लिया। फिर रिहा हुए तो भारत छोड़ो आंदोलन में शामिल हो गए और हमीरपुर, इलाहाबाद, बनारस था फाइनली सुल्तानपुर की जेल में रहे, जहां से नाइनटीन फोर्टी फाइव फोर्टी सिक्स में उनकी रिहाई हुई। ऐसे बड़े क्रांतिकारी थे झांसी वाले क्रांतिकारी परमानंद, जिनके नाम से विक्रम संपत और हरीन्द्र श्रीवास्तव जैसे लोग झूठ फैला रहे हैं। पहली बात। दूसरी बात, आश्चर्यजनक नहीं लगता आपको कि जिसने सात माफियाँ मांगी, सात माफियाँ मांग के रिहा हुआ, उसको तो आज हीरो की तरह पेश किया जाता है, लेकिन परमानंद जैसे सैकड़ों लोग जिन्होंने ना कभी माफी मांगी, ना कभी झुके और जेल से निकलने के बाद फिर आजादी की लड़ाई में लग गए, उनको ये देश भूल गया है। अब लौटते हैं सावरकर पर। वहां से चले तो यहां पहुंचना ही था। 22 जुलाई 1910 को सावरकर बंबई के तट पर पहुंचे। पहले कलकत्ता, फिर वहां से बंबई लाया गया। वहां उनको नासिक पुलिस को सौंप दिया गया और फिर पुणे की यरवडा जेल में भेज दिया। सावरकर के मुकदमे के लिए एक विशेष ट्रिब्यूनल बना था। दरअसल जब भी जल्दी जल्दी सजा देकर लॉ का जो पूरा मामला होता है, लॉ का जो पूरा कोर्स होता है, उसको पूरा किए बिना जल्दी से सजा देनी होती थी तो अंग्रेज एक ट्रिब्यूनल बना देते थे। भगत सिंह के केस में भी आपको याद है एक ट्रिब्यूनल बना था और उन्होंने उस ट्रिब्यूनल को एक ढकोसला कहा था। लेकिन यहां एक फर्क है, भगत सिंह ने सरकारी खर्च पर वकील लेने से मना करके अपना मुकदमा खुद लड़ा था, लेकिन सावरकर का मुकदमा जो था वो जोसेफ बाप्टिस्ट, चित्रे, गोविंदराव गाडगिल तथा रंगनेकर जैसे प्रतिष्ठित वकीलों की टीम ने लड़ा। सावरकर ने पूरी कोशिश की थी उस मुकदमे में बचने की। सावरकर के खिलाफ तीन अलग अलग आरोपों में आठ मुकदमे एक साथ चलाए। 15 सितंबर 1910 को मुकदमा बंबई में शुरू हुआ तो सावरकर को वहां की जो लोकल जेल थी, डोंगरी जेल, उसमें भेज दिया गया। लेकिन सब कुछ पहले से तय था, अंग्रेज किसी भी हालत में सावरकर को छोड़ने को तैयार नहीं थे। तो इन सब के बावजूद 23 दिसंबर, 23 ऑफ दिसंबर 1910 को अदालत ने अपना फैसला सुनाया और सावरकर को आजीवन कारावास तथा संपत्ति जब्त करने की सजा दी गई। उनके साथ जिन सैंतीस लोगों पर मुकदमा चला था उनमें से इलेवन को, ग्यारह को बरी कर दिया गया और बाकियों को अलग अलग सजा दी गई। जैसे केशव श्रीपद चंदवडकर थे, उनको पंद्रह साल की कैद दी गई। गोपाल राव पाटनकर, कृष्णा जी खरे, त्र्यंबक राव मराठे को दस दस साल की और बाकी लोगों को चार साल से लेके छह महीने तक की सजा हुई थी। लेकिन एक और अदालत में जो उनके ऊपर मुकदमा हुआ था, जैक्सन, मैंने बताया था जो उन्होंने बंदूक भेजी थी उससे जैक्सन की कन्हारे ने हत्या की थी, उस मामले में थर्टीएथ जनवरी 1911 को एक और आजीवन कारावास की सजा सुनाई। ये दो सजाएं एक साथ नहीं चलनी थी बल्कि अलग अलग चलनी थी। नॉर्मली होता क्या है कि जब दो सजाएं एक साथ दी जाती हैं तो दोनों साथ साथ में चलती हैं, लेकिन ब्रिटिश हुकूमत की यह क्रूरता थी कि दोनों आजीवन कारावास की सजाएं अलग अलग सुनाई गई। सावरकर ने अपील भी की कि दोनों सजाएं एक साथ चलें, लेकिन यह अपील ठुकरा दी गई, यानी सावरकर को 50 वर्ष की कैद की सजा दी गई। निश्चित रूप से यह एक भयावह फैसला था और इस बात का द्योतक भी था कि सरकार नहीं चाहती थी कि सावरकर आगे कभी भी कोई भी गतिविधि कर। आप समझ सकते हैं कि अगर किसी युवा को 50 साल की सजा मिलती है तो उसका दिमाग उस समय कितना परेशान होगा, दिल कितना दुखी होगा। प्रोसेस शुरू हुआ। अंडमान भेजने से पहले उन्हें भाईकुला भेजा गया, फिर थाने के जेल में भेजा गया, वहां से मद्रास तक ट्रेन से ले जाया गया और 27 जून 1911 को महाराजा नामक के जहाज से उनको भेजा गया अंडमान और 4 जुलाई 1911 को वो अंडमान में पहुंचे। अंडमान की कुख्यात और भयावह जेल अब उनका ठिकाना। इस मोड़ पर अगर कहानी खत्म कर दी जाए तो विनायक दामोदर सावरकर एक ऐसे क्रांतिकारी देशभक्त की तरह सामने आते हैं जिनके सामने किसी भी भारतीय का सर श्रद्धा से झुक जाए और सीना गर्व से फूल जाए। यही वह सावरकर हैं जिन्होंने क्रांतिकारियों का सम्मान अर्जित किया। हिंदुओं और मुसलमानों के साझा संघर्ष की प्रेरणा देती अठारह सौ सत्तावन का स्वाधीनता संग्राम वह किताब है जो क्रांतिकारियों ने सर माथे लगाई। लेकिन दुर्भाग्य से कहानी यहां खत्म नहीं होती। यहां से शुरू होता है कहानी का वह दूसरा हिस्सा जिसे पढ़ते हुए पहले हिस्से पर भरोसा करना कई बार मुश्किल हो जाता है। क्लाइमैक्स जो है वो एंटी क्लाइमैक्स में बदल जाता है। अगर सावरकर ने पूरी हिम्मत के साथ ये सजा स्वीकार की होती, माफियां नहीं मांगी होती, तो 1947 में जब देश आजाद हुआ तब वो रिहा होते, और तब रिहा होते तो पूरा देश उनको हीरो का वेलकम देता। लेकिन ये माफिया मांग के जब वो रिहा होते हैं, ये पता बाद में चलता है, जब वो रिहा होते हैं तो किसी को पता नहीं था कि किस तरह की माफिया उन्होंने मांगी है। लेकिन जब आप पढ़ते हैं कि ऐसे सावरकर जिनके कहने पर मदन लाल ढींगरा ने हत्या कर दी थी, ऐसे सावरकर जो अठारह सौ सत्तावन का पचासवां वर्ष जो है वो लंदन में बैठ के मना रहे थे, ऐसे सावरकर जो ओ हुतात्मा जैसा लेख लिख रहे थे, वो जेल में जाने के छह महीने के अंदर ही माफी मांगने लगते हैं, तो आपका दिल टूटता है। बहुत सारे लोगों ने यहां पे कहा कि क्या सावरकर में कुछ अच्छा नहीं था। मैं कहता हूं कि इस मोड़ से पहले जो कुछ था सावरकर में सब अच्छा था, वो हमारे लिए एक आदरणीय क्रांतिकारी थे। लेकिन इस मोड़ के बाद, जेल में जाने के बाद जो उनका व्यवहार है, जिस कदर सांप्रदायिक व्यवहार है, जिस कदर झुकता हुआ व्यवहार है, वो दिल तोड़ता है। इसलिए किसी भी व्यक्ति के बारे में अगर कोई बात करनी है तो पूरे जीवन की बात करनी पड़ेगी। मैं कहूंगा कि 1911 से पहले के सावरकर मेरे लिए भी हीरो हैं, किसी के लिए भी हीरो होने चाहिए, लेकिन 1911 के बाद के सावरकर किसी के लिए हीरो नहीं हो सकते। और ऐसा भी नहीं है कि आजीवन कारावास बड़ी सामान्य सजा थी। हम सब जानते हैं कि आजीवन कारावास जो है बड़ी मुश्किल सजा है। रामसरन दास थे, एक लाला रामसरन दास जो अंडमान में कैद रहे थे, उन्होंने एक किताब लिखी ड्रीमलैंड। ड्रीमलैंड की भूमिका लिख रहे थे भगत सिंह, और उसमें वो लिखते हैं कि आज खुद फांसी की कोठरी में बैठकर अपने पाठकों से साधिकार कह सकता हूं कि आजीवन कारावास मौत की बनिस्बत कहीं अधिक कठोर दंड है। रोज मरते हुए जीना आसान नहीं होता, ये हम सब जानते हैं। और सावरकर के बारे में जब बताया जाता है कि उन्हें चक्कियां पीसनी पड़ी, उन्हें ये करना पड़ा, कोल्हू चलाना पड़ा, डंडे झेलने पड़े, तो ये सब सच है। ये सच है कि अंडमान की जेल में उन्हें बहुत सारा अपमान झेलना पड़ा, पीड़ा झेलनी पड़ी, दमन झेलना पड़ा। लेकिन सावरकर अकेले नहीं थे जो ये पीड़ा और दमन झेल। अगर झांसी वाले क्रांतिकारी परमानंद उस जेल में थे तो आपने अभी सुना कि वो किस तरह की पीड़ा और अपमान झेल रहे थे। ढेरों लोग इस तरह की पीड़ाएं और अपमान झेल रहे थे। असल में अंडमान तो परीक्षा थी उन मृत्युंजय क्रांतिकारियों की। अंग्रेजी साम्राज्य के खिलाफ आखिरी सांस तक संघर्ष का जो व्रत उन्होंने लिया था, उसे तोड़ने की सबसे बड़ी कोशिश थी अंडमान की जेल। और वहां पर खुद को सिद्ध करने का मतलब था अंग्रेजी शासन की कोशिशों को विफल करके अपना व्रत निभाया। और इस परीक्षा को कितने ही वीरों ने पूरे आत्मबल के साथ पास किया, कितने ही लोग शहीद हुए, कितनों ने यातनाएं झेली लेकिन संघर्ष करते रहे, और कितने ही सजा काटकर आने के बाद तुरंत आजादी की लड़ाई में लग गए। बिहार के योगेंद्रनाथ शुक्ल हों, बंगाल के त्रैलोक्यनाथ चटर्जी हों, मन्मथनाथ गुप्त हों, लाला रामशरण दास हों, पंडित परमानंद, झांसी वाले परमानंद हों, ये सारे लोग, ये सारे लोग वहां पर रहे, ये सारी सजाएं झेली, लेकिन जेल से निकलते ही फिर आजादी की लड़ाई में लड़ गए। और यही परीक्षा विनायक दामोदर सावरकर को भी देनी थी। अंग्रेजी राज्य के खिलाफ हिंसक आंदोलन और व्यक्तिगत हत्याओं का जो रास्ता उन्होंने चुना था, उसी ने उन्हें युवा क्रांतिकारियों के बीच हीरो बनाया था। अठारह सौ सत्तावन की किताब में जिनकी वो तारीफ कर रहे थे, वो कौन से लोग थे? चाहे लॉर्ड मेयो की हत्या करने वाले शेर अली हों या कूका विद्रोह के नामधारी सिख हों, सावरकर के अपने नायक वासुदेव बलवंत फड़के हों, सबने किसी माफीनामे की जगह मौत चुनी थी। फिर सजा के छह महीने के भीतर माफिया मांगना शुरू करने वाले सावरकर को नायक कहा जाए या उन वीरों को नायक कहा जाए? सावरकर के कुछ दिन पहले अलीपुर बम कांड में गिरफ्तार होकर जेल में आए थे जुगांतर समिति के क्रांतिकारी। उनका संघर्ष भी तो वो देख रहे थे। यहां एक किस्सा मैं आपको सुनाऊं, बिल्कुल साधारण आदमी का। रामरक्षा नाम का एक विद्रोही सिपाही वर्मा से गिरफ्तार होकर अंडमान आया। सेलुलर जेल में एक नियम बना था कि ब्राह्मण कैदियों की जो जनेऊ थी वो उतार ली जाती थी। रामरक्षा अड़ गया कि मैं जनेऊ नहीं उतारूंगा। उन्होंने कहा कि नहीं, जनेऊ तो उतारना पड़ेगा। फिर उसने अनशन कर दिया, अन्न जल त्याग दिया कि जब तक आप मेरा जनेऊ वापस नहीं करोगे तब तक मैं अन्न जल नहीं लूंगा, और अंत में उसकी मृत्यु हो गई। आप कह सकते हैं कि बहुत पिछड़ा हुआ था, जातिवादी था वगैरह वगैरह, लेकिन दूसरी तरफ आप उसकी जिद देखिए, उसकी ये जिद देखिए कि वो किसी भी तरह का समर्पण करने के लिए तैयार नहीं था। लेकिन सावरकर इस रास्ते पर नहीं चल पाए।
जेल जाने के छह महीने के अंदर वह अपना पहला माफीनामा लिखते हैं। असल में यह माफीनामा उपलब्ध नहीं है, लेकिन 1913 में जो उन्होंने माफीनामा लिखा है उसमें वो बताते हैं कि उन्होंने 1911 में भी एक माफीनामा लिखा था। अब चूंकि 1911 में ही वो वहां पहुंचे थे तो पहुंचने के छह महीने के अंदर ही उन्होंने पहला माफीनामा लिखा था। इसके लिए जो 1913 में जो उन्होंने माफीनामा लिखा है उसका एक हिस्सा मैं आपको पढ़ देता हूं। सावरकर लिखते हैं, अंत में मैं महामहिम को स्मरण कराना चाहता हूं कि वह कृपा पूर्वक 1911 में भेजी गई मेरी क्षमा याचिका पिटीशन फॉर क्लीमेंसी को देखें और इसे भारत सरकार को भेजे जाने के लिए संस्तुत करें। भारतीय राजनीति में हाल के परिवर्तनों तथा सरकार के समझौतों की नीतियों ने एक बार फिर संवैधानिक रास्ते खोल दिए। अब कोई भी व्यक्ति जिसके हृदय में भारत और मानवता की भलाई है, कभी उन कटीले राहों पर नहीं चलेगा जिसने 1906-07 में भारत की उत्तेजक और निराशा से भरे माहौल में हमें शांति और प्रगति के रास्ते से भटका दिया। इसलिए अगर सरकार अपनी बहुमुखी कृपा और दया से मुझे रिहा कर देती है, मैं संवैधानिक प्रगति के सबसे कट्टर समर्थक और अंग्रेजी सरकार के प्रति वफादार के अलावा कुछ और नहीं हो सकता, जो प्रगति के लिए सबसे पहली शर्त है। इसके आगे वो लिखते हैं कि सरकार की इच्छा अनुरूप किसी भी रूप में मैं उनकी सेवा करने के लिए तैयार हूं। क्योंकि मेरा परिवर्तन अंतरात्मा से है, इसलिए मुझे आशा है कि मेरा भविष्य का व्यवहार भी ऐसा ही होगा। केवल एक शक्तिशाली ही दयावान हो सकता है, इसीलिए जो ताकतवर है वही दयालु हो सकता है। और एक होनहार पुत्र पिता समान सरकार के दरवाजे के अलावा और कहां लौट सकता है। आशा है कि हुजूर मेरी याचना पर दयालुता से विचार करेंगे। इस भाषा में जेल जाने के छह महीने के अंदर सावरकर माफीनामे लिखने शुरू करते हैं। एक सवाल के साथ मैं आपको छोड़ जाता हूं कि अगर इस तरह की माफी लिखने वाले सावरकर को आप वीर कहेंगे तो उन लोगों को क्या कहेंगे जिन्होंने अंडमान की जेल में प्राण दे दिए, जिन्होंने अंडमान की जेल में सारा कष्ट झेला, लेकिन न कभी माफी मांगी, न कभी झुके। इस सवाल के जवाब में ही इस बात का सारा जवाब अंतर्निहित है कि सावरकर के बारे में जब मैं बात कर रहा हूं तो वो बात इस दिशा में क्यों जा रही है। आज के लिए इतना ही। अगली किश्त में अंडमान जेल के भीतर कुछ घटी कुछ घटनाओं पर हम बात करेंगे। हम देखेंगे कि कैसे हमें सबूत मिलते हैं कि सावरकर के साथी जब अनशन कर रहे थे उस समय सावरकर अनशन में साथ नहीं आते हैं। हम देखेंगे कि आगे कैसे लगातार माफीनामे लिखे जाते हैं। हम ये भी देखेंगे कि सावरकर जेल के अंदर सांप्रदायिकता पैदा करने की कोशिश कैसे करते हैं और अंत में हम देखेंगे कि कैसे गांधी उनकी मदद करने की कोशिश करते हैं रिहाई में और अंततः जब सावरकर रिहा होते हैं तो वो क्या करते हैं, ये सारा कुछ अगली किश्त में। बहुत शुक्रिया।